स्वागत करते हैं आप सभी का अपने YouTube channel JSSC defence zone में। आज की इस वीडियो में हम नोबेल पुरस्कार 2020 से संबंधित कुछ बातों को जानेंगे। 2020 में किन किन व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है, इसके साथ ही नोबेल पुरस्कार से संबंधित कुछ इतिहास की बातों को भी देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए शुरू करते हैं। आज की इस क्लास में नोबेल पुरस्कार 2020 से संबंधित बातों को हम जानेंगे। दुनिया के सबसे प्रतिष्ठित नोबेल पुरस्कारों की घोषणा होने की सिलसिला अभी तक जारी है, जो 1901 से शुरू हुई थी। नोबेल पुरस्कार हर साल असाधारण काम करने वाले व्यक्तियों या संस्थाओं को दिया जाता है। यह पुरस्कार शांति, भौतिकी, रसायन, चिकित्सा जिसे मेडिसिन भी कहते हैं और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दिया जाता है। इसका अर्थ यह है कि यह कुल छह क्षेत्रों में दिया जाता है। नोबेल पुरस्कार की स्थापना जो है वह अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा अठारह सौ पंचानवे में की गई थी, किंतु यह पहली बार 1901 ईस्वी में दिया गया है। पहला नोबेल पुरस्कार जो है वह भौतिकी का विल्हम कॉनराड रॉन्टजन को, रसायन का जैकोबल हेनरिकस वाटहॉफ को, औषधि के लिए एमिल वॉन बेहरिंग को और साहित्य के लिए सुली प्रूधोम तथा शांति के लिए हेनरी ड्यूनॉन्ट फ्रेडरिक पास को दिया गया है। सबसे पहला 1901 में जो नोबेल पुरस्कार दिया गया है वह भौतिकी के लिए विल्हम कॉनराड रॉन्टजन को दिया गया है, रसायन के लिए जैकोबस हेनरिकस वांटहॉफ को दिया गया है, औषधि के लिए एमिल वॉन बेहरिंग को, साहित्य के लिए सुली प्रूधोम को और शांति के लिए हेनरी ड्यूनॉन्ट फ्रेडरिक पास को दिया गया है, जो रेड क्रॉस के संस्थापक माने जाते हैं। अर्थात शुरुआत में केवल पांच क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिया जाता था, भौतिक के लिए, रसायन के लिए, औषधि के लिए, साहित्य के लिए और शांति के लिए। पांच क्षेत्रों में शुरुआत में 1901 में नोबेल पुरस्कार जो है असाधारण कार्य करने वाले व्यक्तियों को दिया जाता था, किंतु अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ अड़सठ में की गई, जो छठवां नोबेल पुरस्कार है। उन्नीस सौ अड़सठ में स्वीडन सेंट्रल बैंक ने अपना स्थापना दिवस जो तीन सौवीं एनिवर्सरी थी उसकी, उस मौके पर अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार देने जाने की घोषणा की थी। इस प्रकार अर्थ इस प्रकार अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी और यह पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। पहली महिला जो नोबेल पुरस्कार विजेता रही हैं, उनका नाम मैरी क्यूरी था। उन्होंने 1903 में भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार पाया था। इसके साथ ही 1940 और 1942 में नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाने को स्थगित कर दिया गया था, क्योंकि उस दौरान द्वितीय विश्व युद्ध का काल चल रहा था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध के कारण 1940 से 1942 के दौरान कोई भी नोबेल प्राइज़ जो है वितरित नहीं किया गया था। अब हम एक एक करके 2020 में दिए जाने वाले नोबेल प्राइज़ के विजेताओं के नाम को जानते हैं, जिसमें पहला है शांति का नोबेल। नोबेल समिति की ओर से इस साल शांति का नोबेल पुरस्कार जो है वह वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है, जो यूएन की एक कार्यकारी संस्था है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने कोरोना एपिडेमिक के दौरान दुनिया भर के कई लोगों की मदद की थी। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का काम है गृह युद्ध, प्राकृतिक आपदाओं जैसी स्थिति में लोगों की मदद करना। तो इसलिए वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को 2020 का शांति का नोबेल पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट है फिजिक्स का नोबेल, भौतिकी का नोबेल। इस साल फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार जो है वह रॉजर पेनरोज को दिया गया है। इन्होंने ब्लैक होल में अल्बर्ट आइंस्टीन के सापेक्षता सिद्धांत से संबंधित कुछ तथ्यों की खोज की थी और आधा हिस्सा जो नोबेल प्राइज़ का है वह संयुक्त रूप से रिनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गेज को दिया गया है। इन दोनों ने गैलेक्सी के केंद्र में स्थित अधिक घनत्व वाले तत्वों की खोज के लिए यह पुरस्कार पाया है। गैलेक्सी के केंद्र में अधिक घनत्व वाले तत्वों की खोज के लिए। नेक्स्ट है साहित्य का नोबेल। अमेरिकी कवित्री लुइस ग्लुक को साल 2020 का जो है साहित्य का नोबेल दिया गया है। इनका जन्म 1943 ईस्वी में न्यूयॉर्क में हुआ था और इनकी कविताओं और लेख की विशेषता यह है कि ये अक्सर बाल्यावस्था, पारिवारिक जीवन, माता-पिता और भाई-बहनों के साथ आपसी संबंधों पर केंद्रित कविताएँ और लेख लिखती हैं। यह एक अंग्रेजी की प्रोफेसर हैं। इस प्रकार साहित्य का नोबेल जो है वह एक अंग्रेजी कवित्री लुइस ग्लूक को दिया गया है, जो अमेरिकी नागरिक हैं। नेक्स्ट है रसायन का पुरस्कार। इस साल केमिस्ट्री का नोबेल पुरस्कार जो है वह दो महिला वैज्ञानिकों को दिया गया है, जिसमें से एक अमेरिका की है और एक फ्रांस की। इमैनुअल सापातिये फ्रांस की रहने वाली हैं और जेनिफर ए डुडना अमेरिका की रहने वाली है। इन दोनों को जीनोम एडिटिंग की पद्धति की खोज के लिए रसायन का पुरस्कार जो है दिया गया है। इनके बारे में नोबेल कमेटी का कहना है कि इनकी खोज से मानवता का बहुत ही फायदा होगा। इस प्रकार रसायन का NOBEL PRIZE 2020 जो है वह इमैनुअल शाम्पोतिये को और जेनिफर ए डुडना को दिया गया है। नेक्स्ट है मेडिसिन का नोबेल। मेडिसिन का नोबेल को ही चिकित्सा का नोबेल कहा जाता है। हेपेटाइटिस सी वायरस की खोज के लिए तीन वैज्ञानिकों को साल 2020 का मेडिसिन पुरस्कार दिया गया है। इसमें से पहले हैं जो ब्रिटेन के नागरिक हैं माइकल ह्यूस्टन। दूसरे व्यक्ति जो हैं वो अमेरिकी नागरिक हैं जिनका नाम हार्वे अल्टर है और चार्ल्स राइस जो हैं वो भी अमेरिकी नागरिक हैं। इनके संदर्भ में नोबेल पुरस्कार डिसाइड करने वाली कमेटी ने यह तर्क दिया है कि इनकी खोज से लाखों लोगों की जान जो है बचाई गई है। हेपेटाइटिस सी वायरस से लीवर कैंसर होता है और यह एक बहुत बड़ा कारण है कि लोगों को लीवर ट्रांसप्लांट करवाना पड़ता है। अर्थात इनकी खोज से लोगों को जो हेपेटाइटिस सी वायरस से संबंधित बीमारी से ग्रसित है उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो इस प्रकार मेडिसिन का नोबेल जो है वह तीन व्यक्तियों को दिया गया है, वो भी संयुक्त रूप से, जिसमें माइकल ह्यूस्टन, हार्वे अल्टर और चार्ल्स राइस का नाम सम्मिलित है। हमारा अगला नोबेल प्राइज़ के विजेता है जो है वह है साल 2020 के नोबेल पुरस्कार विजेता पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन है। इन्होंने भी संयुक्त रूप से अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज़ जीता है। नोबेल पुरस्कार समिति ने सबसे लास्ट में इसकी घोषणा की थी। मिलग्रोम और विल्सन को यह पुरस्कार ऑक्शन थ्योरी ऑक्शन थ्योरी जिसे नीलामी सिद्धांत भी कहते हैं, उसमें सुधार और नए तरीकों के आविष्कार की खोज करने के लिए दिया गया है।
पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को संयुक्त रूप से अर्थशास्त्र का नोबेल 2020 पुरस्कार दिया गया है। अब हम जानते हैं कि भारत में कितने व्यक्तियों को और किन किन व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार अब तक सम्मानित किया जा चुका है। भारत में कुल 10 व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, जिसमें पहले हैं रविंद्रनाथ टैगोर। साहित्य के क्षेत्र में गीतांजलि की रचना के लिए 1913 ईस्वी में इन्हें सबसे पहले नोबेल प्राइज़ मिला था। चंद्रशेखर वेंकट रमन भौतिकी के लिए इन्होंने रमन प्रभाव की खोज की थी। 1930 में भौतिकी का नोबेल मिला था। मदर टेरेसा को शांति के लिए उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में मिला था। यह आयरलैंड की नागरिक थी जो बाद में भारत में रहने लगी थी और भारतीय नागरिक बन गई थी। हमारे अगले नोबेल विजेता हैं अमर्त्य सेन। यह एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री हैं। इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल प्राइज़ मिला था। कैलाश सत्यार्थी को शांति के लिए 2014 में नोबेल पुरस्कार मिला था। इन्होंने 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ अपने पुरस्कार को साझा किया था। अगले हैं हरगोविंद खुराना। इन्हें उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में जीन संश्लेषण के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भौतिकी के लिए, वेंकटरमन रामकृष्णन को रसायन क्षेत्र में 2009 में, वी एस नायपॉल को साहित्य के क्षेत्र में 2001 में और अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र के लिए 2019 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इनके अलावा 1907 ईस्वी में साहित्य का नोबेल पुरस्कार जो है वह रुडयार्ड किपलिंग को दिया गया था और 1902 ईस्वी में जो है चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार रोनाल्ड रॉस को दिया गया था, जिन्होंने मलेरिया से संबंधित खोज किया था और रुडयार्ड किपलिंग एक साहित्यकार हैं। इनका जन्म भारत में हुआ था। 2001 ईस्वी में साहित्य के लिए नोबेल पुरस्कार विजेता सर विद्याधर सूरज प्रसाद नायपॉल, जो त्रिनिदाद में पैदा हुए थे, भारतीय मूल के ब्रिटिश नागरिक हैं। इसके साथ ही भारत में बसे दलाई लामा जो है वह तिब्बत के नागरिक हैं और वर्तमान समय में भारत में रहते हैं। इन्हें भी शांति के नोबेल से नवाजा जा चुका है। नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के द्वारा जो अठारह सौ पंचानवे में स्थापित किया गया था। अल्फ्रेड नोबेल की मृत्यु 10 दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे को हो गई थी।
इसी कारण प्रत्येक वर्ष 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार जो है वह औपचारिक रूप से सभी छह क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वाले विजेताओं को दिया जाता है। इस प्रकार 10 दिसंबर 2020 को उपयुक्त सभी 2020 के नोबेल विजेताओं को औपचारिक रूप से नोबेल पुरस्कार एवं प्रशस्ति पत्र प्रदान किया जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ channel को subscribe कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए and thank you for watching.